अभी तक हम बात कर रहे थे कि Google क्यों important है और वो कैसे अपने search engine को बेतर करता है और कैसे हमें उसके साथ चलना है लेकिन हम ये भी देखना है कि search engine optimization किस तरहां से डिशन मारकनिंग के अंदर fit बैठती है और हमें कैसे उसको एक बड़ी strategy में use करना है ताके हम अपनी website को बेतर बना सकें और उसको हम rank करवा सकें इसके लिए मैं आपको एक flow chart दिखाऊंगा जिसके तहत आपको ये समझ आजएगी कि SEO का role कहां पर play होता है और कहां पर जाके हमें बाकी चीजों को समझ आती है कि वो किस तरह से different है और ये किस तरह से different है सबसे मिले आप देखेंगे कि किसी भी website पर traffic आने के चार बड़े channels होते हैं जिसमें सबसे number one search है search के बाद social, social के बाद direct और direct के साथ एक referral है ये चार बड़े mediums हैं जिससे आपको traffic आ सकती है search का मतलब ये है कि आपको कोई search करके धूंड के किसी search engine से आपकी website पर आ रहा है वो search से traffic कहलाएगी दूसी चीज़ अगर आप social media देखें उसका मतलब ये है कि कोई आपको social media चैनल से धूंड रहा है या उसने किसी और की post देखी है या आपका page देखा है किसी भी तरह से वो किसी social media चैनल से वो आपकी website पर आया है उसको हम social traffic या social media से traffic बोल सकते हैं तीसरी जब हमने बताया कि वो direct traffic है तो direct traffic का मतलब ये है कि लोग जो आपको जानते हैं वो आपकी domain गूगल में लिखेंगे या वो आपका नाम गूगल में लिखेंगे या directly आपका URL ब्राउजर में डाल कर आपको visit करेंगे और वो directly आपके पास आजेंगे तो ये जो direct traffic है ये basic लिए किसी channel से नहीं आती ये directly आपको जानते हुए आपकी domain open करते हैं और उसको हम direct traffic कहते हैं चोथी category वो होती है जो आपको किसी और website से link क्लिक करके आते हैं तो for example अगर आपकी website का नाम या आपकी website का link किसी और website ने डाला हुआ है अपनी website के ओपर तो हो सकता है कि आपने कहीं article लिखा हो या आपकी कहीं news publish हुई हो किसी बड़े अख़पार में तो लोग वहाँ से news पढ़ते हुए वहाँ क्लिक करें और आपकी website पर विजट करने आ जाएं तो उसको बोलते है referral traffic referral traffic का मतलब ये है कि किसी ने हवाला दिया है ये किसी ने आपको refer किया है वो traffic referral traffic में count होती है और ये समझना इसलिए जरूरी है कि हमें categorize करना होता है कि हमारे कौन से channels ज़्यादा मजबूत है या ज़्यादा strong है जब ये channels हमें समझा आ जाती है तो हमें ये भी समझा आ जाती है कि कौन से channels weak हैं तो अगर हम strong channels को promote करेंगे और weak channels को भी हम कोशिश करेंगे बेतर करने की तो हमारी overall share ही बेतर होती जाएगी सो search को अगर थोज़ास मैं मज़ीद explore करूँ search के अंदर दो categories बन जाती है search में traffic organic medium से भी आती है और फिर search में traffic paid medium से भी आती है तो search organic का मतलब ये है कि search पे organic किसी ने बकाइदा search किया और उसने ads की बिजाए नीचे results पे click किया तो वो organic traffic कहलाती है क्यों किसी ने भी जब link की आपको click किया उसने आपकी organic listing पे click किया है ये organic listing वो listing है जो Google अपने algorithm से ये समझते होगे आपको rank करता है कि आप बहतरीन result है उसकी query के against जो भी उसने search किया था तो वो traffic organic traffic है जब भी आप SEO करते हैं तो basically आप ये search organic की traffic SEO के अंदर fault करती है और हम SEO के थुरू इस traffic को enhance करते हैं लेकिन हमें ये भी पता है कि Google हमें ads allow करता है तो अगर हम किसी जगा पे या किसी keyword के against foreign rank नहीं कर सकते या foreign हम traffic नहीं ले सकते हैं तो हम उस keyword पे add लगा सकते हैं ताकि हमें traffic आना शुरू हो जए जब कि हम SEO पे काम कर रहे हैं तो वो traffic search paid में कहलाएगी वो paid channel से आएगी लेकिन वो search के थुरू आएगी तो वो search paid basically PPC campaigns या SEM या search engine marketing के नाम से जानी जाती है mediums मौझूद हैं अगर आप organic social की बात करें तो social में organic का मतलब यह है किसी ने भी पैसे जो आपके ads हैं या paid listings हैं उस पे click नहीं किया उन्होंने बकाइदा आपकी status के उपर या किसी ने आपका status share किया हो या आपके page के उपर से कहीं से भी बगार ads के किसी push के वो आपके पास आई है आपको पैसे नहीं देने पड़े आपको किसी को convince नहीं करना पड़ा कि भाई इसको जबरसी दिखाओ इसको अगर आप दूसरी जबान में समझें तो आपने viral content का नाम सुना होगा वो चीज जो अक्सर viral हो जाती है तो आप मैं देखा होगा कि अक्सर कोई video अक्सर कोई status कोई image publicly viral हो जाता है viral का मतलब ये कि वो trend हो जाता है वो trend होने से मुराद ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग उसको देखते हैं कलिक करते हैं और वो आ जाते हैं ये वो traffic है जो पैसे दे कर नहीं खरीदी जाती ये वो traffic है जो basically अच्छे content से gain की जाती है इसको viral content भी बोलते हैं और social media management जो social media managers जो हैं वो social media management के तहट इसको manage करते हैं और आपको वो जाए सजाए traffic लेकर आते हैं इसी तरह से social पे paid भी होता है आपको ये पता है कि पाकिस्तान में या दूसरे मुलकों में जहां पर भी आप काप कर रहे हैं वहाँ पर social media channels पे हर बंदा मुझूद है और जो मुझूद है उसको आप ad दिखा सकते हैं social media में भी ad लगते हैं जिससे आप से google में ad लगते हैं आप क्या करते हैं कि आप अपनी target audience को select करते हैं उनको पैसे देते हैं और उसके against आपको आपका ad वो visible कर देते हैं वो ad पे कोई अगर click करेगा तो वो social media advertising के जिम्रे में आएगा जिसमें आपको ये पता होगा कि यहाँ पर click करके जो भी आ रहा है वो आ तो social media से रहा है लेकिन ये organic traffic नहीं है ये paid traffic है paid traffic का मतलब ये है कि आपको पैसे देने पड़े थे और paid और organic में चाए वो google पे हो चाए वो social media पे हो दोनों में बड़ा फरक ये है कि आपको पैसे देने पड़ते हैं paid के अंदर और आपको organic में पैसे नहीं देने पड़ते है उसमें आपको quality देनी पड़ती है ताके वो इतना अच्छा content हो कि आपको बजाए किसी को पैसे देने के आप उसको खुद बखुद लोग उसको पसंद करें और वो आगे वाइरल करें आगे share करें और गैनिक और पैड में majorly ये फरक है चाहे वो गूगल पे है चाहे वो social के उपर है तो गूगल के उपर होगी तो गूगल अच्छे content को rank करेगा, social पे होगी तो social content ज़्यादा share होगा तो दोनों में different elements हैं लेकिन ultimately दोनों organic traffic कहलाते हैं पैड में आजएं तो गूगल के उपर लोग अड़ चला सकते हैं, keyword के गैंस, social के उपर अड़ चला सकते हैं demographics के गैंस के आप कौन हैं, कहां रहते हैं, क्या करते हैं, male हैं या female हैं या आपके पसंदीदाद चीज़ें क्या हैं, आपके क्यों कौन से pages like करते हैं, उसकी बेस पर आड़ चला देते हैं direct, जैसे कि हमने पहले जिकर किया कि direct में लोग direct visit करके आते हैं और referral में लोग किसी और website से click करके आते हैं, तो ये सारी traffic के different channels हैं, जो हमने understand की है इन सब में एक चीज़ बहुत important है, वो एक चीज़ क्या है, वो है content तो अगर आपके पास content नहीं है, तो आप कोई भी channel activate नहीं कर सकते हैं आपका content सब चीज़ों पर भारी है, चाहिए अगर आपने Google से organic traffic लेनी हैं, तो आपको content चाहिए अगर आपने Google से पैसे दे के traffic लेनी हैं, तो भी आपको content चाहिए, प्योंकि जब लोग click करेंगे तो किसी जग़ा पर land करेंगे और अगर वहाँ पर कुछ अच्छा ना हुआ, तो लोग even दो कि आप पैसे दे का traffic ले रहे हैं, वो फिर भी आपकी website छोड़ जाएंगे क्योंकि यूजर को आप जबदस्ती ला तो सकेंगे, जबदस्ती ना सही, कम अज़ कम पे करके आप ला तो सकेंगे, लेकिन उनको आप रोक नहीं सकते क्योंकि जब तक उनको उनकी मर्जी का content नहीं मिलेगा, वो आपकी website छोड़ जाएंगे इसी तरह से सोशल मीडिया पे भी आप जिसको मर्जी जो status मर्जी दे दें, जब वो क्लिक करके आपके website पे आएंगे रेफरिल कोई आपको लिंक करेगा तो वो भी content चाहिए, तो असल में हासिल ये हुआ इस discussion से कि हमें content को ignore नहीं करना और content सबसे important चीज़ है आपकी पूरी website में या आपकी पूरी marketing के अंदर क्योंकि content ही सब चीज़ों को drive करता है, ये एक petrol की तरह काम करता है कि आप कोई भी गाड़ी ले ले लें, उसके लिए fuel बहुत important होता है ये fuel के तो आपकी marketing को अगर चलना है तो आपको उसको fuel देना है और वो fuel content की शकल में आपको बनाना होता है और ये content में अगर आप उसको paid कर देंगे तो paid content है, अगर आप उसको free कर देंगे organic content में आजएगा तो किसी भी तरह से आपको traffic चाहिए, paid हो channel से हो या organic से हो, social से हो या search से हो ये सब चीज़ों के लिए content में अहमियत का हामिल है और इसके बगार हम आगे नहीं चल सकते हो